Hello friends, welcome to Rekha Sen kitchen. आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ होटलों में बनने वाली महंगी डिश बटर गार्लिक मशरूम की रेसिपी। सेम उसी टेस्ट में और सस्ते में हम इसे आसानी से घर पर बना सकते हैं। ये दो पैकेट यानी कि 400 ग्राम मशरूम मैंने लिए हैं, जिनको कि मैंने गर्म पानी से धो लिया है। अब पैन में हम डालेंगे 60 या 70 ग्राम बटर। ये मैंने सॉल्टेड अमूल बटर लिया है। अब इसमें मशरूम ऐड करेंगे। होटल जैसा बटर गार्लिक मशरूम बनाने के लिए मैंने इसमें साबुत मशरूम का यूज़ किया है। मशरूम को पकाने के बाद इनका साइज़ आधा रह जाता है। फिर भी अगर आपको साइज़ इनका बड़ा लगे तो आप इनको आधा करके कट कर सकते हो। गैस की आंच को फुल पर रखें और इनको चलाते हुए हमने अच्छी तरह से रोस्ट करना है। थोड़ी देर बाद आप देखोगे कि मशरूम ने काफ़ी पानी छोड़ दिया है तो इस पानी को हमने सुखाना है। बिना ढक्कन लगाए फुल आंच पर हमने इस पानी को सूखने देना है। जब तक ये पानी सूखेगा तब तक 50 परसेंट मशरूम हमारे इसी में पक जाएंगे। तीन चार मिनट के बाद पानी इसका सूख गया है और मशरूम भी पकने से श्रिंक से हो गए हैं। अब इसी पैन में हमने मशरूम को साइड पर कर देना है। ये रोस्ट होते रहेंगे और इसमें हम ऐड करेंगे एक मीडियम साइज़ का प्याज, जिसे कि मैंने इस तरीके से बारीक काट लिया है। प्याज को हमने ज़्यादा नहीं पकाना है, बस इसका कलर चेंज हो जाए तब हमने इसमें लहसुन ऐड करना है। प्याज का कलर लाइट सा हो गया है। अब हम इसमें ऐड करेंगे बारीक चॉप किया हुआ लहसुन। लहसुन की सात आठ मीडियम साइज़ की कलियों को मैंने इसमें यूज़ किया है। इस बटर गार्लिक मशरूम में लहसुन और बटर की क्वांटिटी को ज़्यादा रखा जाता है। लहसुन को हमने पूरी तरह से फ्राई नहीं करना है, इसे भी हमने हाफ फ्राई करना है और सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेना है। रोस्टेड मशरूम में एक बहुत प्यारा सा कलर आना शुरू हो गया है।
अभी।
मशरूम पूरी तरह से पके नहीं हैं। लहसुन और प्याज के साथ इनको भी हमने अभी पकाना है। जैसे जैसे लहसुन प्याज पकता जाएगा, मशरूम एक बहुत बढ़िया सी कोटिंग और फ्लेवर आता जाएगा। अब हम इसमें ऐड करेंगे स्वादानुसार नमक। अगर आपने इसमें नमक वाला बटर का यूज़ किया है तो नमक आप उसी हिसाब से डालें। और आठ दस काली मिर्चों को कूट कर हमने इसमें डाला है। काली मिर्चों का फ्लेवर इसमें बहुत बढ़िया लगता है। और मैंने इसमें ऐड किया है हाफ टी स्पून ऑर्गेनो। चटपटे फ्लेवर के लिए आप इसमें थोड़े से चिली फ्लेक्स भी ऐड कर सकते हो। इन सारी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर लें और गैस की आंच को बिल्कुल धीमा रखें। अब गैस की आंच को बिल्कुल धीमा कर दें और तीन चार मिनट तक इनको पकने दें ताकि सारी चीज़ों का फ्लेवर आपस में घुल मिल जाए। चार मिनट के बाद मशरूम में एक बहुत ही प्यारा सा कलर आ गया है। ये अच्छी तरह से पक भी चुके हैं। साथ में लहसुन और प्याज भी पूरी तरह से रोस्ट हो चुके हैं। अब हम इसमें ऐड करेंगे हरा धनिया। हरे धनिए का फ्लेवर इसके टेस्ट को और भी ज़्यादा बढ़ा देता है। हमारा होटल जैसा बटर गार्लिक मशरूम खाने के लिए पूरी तरह से तैयार है। आप इस बटर गार्लिक मशरूम को गार्लिक ब्रेड या सिंपल ब्रेड या पाव के साथ एंजॉय कर सकते हो, या फिर इसे आप एज अ स्टार्टर या स्नैक्स की तरह चिली सॉस के साथ भी सर्व कर सकते हो। इस तरीके से होटल रेस्टोरेंट की बहुत सी चीज़ों को हम कम बजट में बनाकर अपने घर में एंजॉय कर सकते हैं। फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ इसे लाइक और अपने फैमिली और फ्रेंड्स में ज़रूर शेयर करें।